नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। आपने कुछ सवाल तो नहीं पूछे हैं, लेकिन फिर भी मैं पूरी तरह से विवेचना करने की कोशिश करूँगा और आपको पूरी तरह से पूरा विश्लेषण आपको मिल जाए, पूरा एनालिसिस आपको मिल जाए, ये देने की भरपूर कोशिश करूँगा और एक एक चीज़ों को बारीकी से देखने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पे, तो आपकी हथेली का जो आकार दिखाई दे रहा है, ये ज़्यादातर आयताकार किस्म की हथेली दिख रही है और चौकोर हल्की है। इसका मतलब है कि व्यक्ति मेहनती तो है लेकिन दार्शनिक भी है, ठीक है ना। सोच समझ करके और वास्तव में किस रास्ते पे जाके मुझे जो है तरक्की मिलेगी, मेरे जीवन में जो है कामयाबी मिलेगी, खूब सोच विचार करके आगे बढ़ने वाला व्यक्ति है। हथेली की आकृति के हिसाब से देखें तो हथेलियों की जो आकृति में जो कोट होते हैं, जो प्रकार होते हैं, उसमें से ये दार्शनिक हथेली है, सबसे उच्च कोटि की हथेली, सबसे उच्च श्रेणी की हथेली। ज्यादातर ऐसे लोगों के अंदर एक एनालिटिकल स्वभाव रहता है, इनकी प्रकृति रहती है। दूसरी बात अगर करें करियर का जो मामला होता है, करियर के मामले के अनुसार अगर हम देखें तो जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत तो पड़ती हो लेकिन कम पड़ती हो, या मस्तिष्क से ज़्यादा काम करना पड़ता हो, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत थोड़ा कम कर पड़ती हो, ऐसे कामों में इन लोगों को सुटेबलता रहती है। ऐसे लोग कामयाबी बहुत अच्छे जो है जनरेट करते हैं। ऐसे लोगों को इन क्षेत्रों में कामयाबी मिलती है। दूसरी चीज अगर हथेली में देखें तो हथेली की रंगत बहुत ही अच्छी है, बेहतरीन रंगत है हथेली की, और आगे जो चीजें उभर रही है निश्चित रूप से जो है आपको बहुत अच्छा फायदा इसका मिलेगा। एक चीज जरूर कहूंगा, आपकी हथेली में ये चीज जरूर मैं कहना चाहूंगा, देखिएगा थोड़ा जो है या तो गुरु की सेवा करें आप। अगर आप जैसे राजयोग पाना चाहते हैं, क्योंकि हथेली बहुत बड़े राजयोग की ओर इशारा कर रही है कि व्यक्ति का कहीं ना कहीं दुनिया में नाम होगा, वो भी मैं अभी सीधा उसी पे चलता हूँ। लेकिन उसके लिए दो चीजें जरूर करें। एक तो गुरु परंपरा के अंदर आपका जो गुरु आते हैं उनके प्रति पूरी तरह से समर्पण की भावना रखें और उनके नियमों का जितना हो सके पालन करें। दूसरा, आपके जो वंश पित्र हैं और उन पितरों के प्रति भी समर्पण रखें। और जो ये पितृ पक्ष आता है ना, किसी जो नदी है, दिव्य नदियां हैं जो हमारे भारतवर्ष में, उनमें जो आपके पिताजी हैं या तायाजी हैं, जो भी वंश आपके कुटुंब में सबसे बड़ा है, उनसे कहिएगा और आप भी शामिल हो जाइएगा, आपका परिवार भी शामिल होगा। अगर कोई नहीं शामिल होता तो अपने परिवार को शामिल कर लीजिएगा। और पितृ पक्ष में, ठीक है ना, पितरों के निमित्त एक नारायण बलि करवा लीजिएगा। आपकी हथेली में जो बहुत बड़े बड़े मेजर काम है ना, जिनके होने से जीवन की सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, ये आपको लगता है और ये है भी, यकीनन आपका पूरे रास्ता खुल जाएगा। आपका जीवन का जो लक्ष्य है उसको आप बहुत जल्दी हासिल कर लेंगे। जो सौभाग्य की प्राप्ति है, जो भाग्योदय है आपके जीवन में, वो एकाएक आपके जीवन में अब उसका परिणाम आने शुरू हो जाएंगे। तो ये दो चीजें आप जरूर करें, गुरु के प्रति समर्पण, जो वंश परंपरा के अनुसार गुरु हैं उनके प्रति समर्पण, और जैसी जिस प्रकार की सेवा होती है भरपूर और निष्ठा से करें। दूसरा, जो वंश पित्र हैं उनके निमित्त पितृपक्ष में नारायण बलि जरूर कराएं। कहाँ कहाँ करा सकते हैं, दो तीन जगह तो मेरी नॉलेज में है, बाकी आप देख लीजिएगा, किसी कर्मकांडी विद्वान पंडित जी से पूछ लीजिएगा तो वो बेहतर तरीके से बता लेंगे। एक तो गया है, लेकिन गया में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और कई लोग उनको एक सही विधि विधान से नहीं करा पाते हैं। तो उत्तराखंड में दो जगहें हैं, इस पुण्य भूमि में उत्तराखंड की दो जगहें हैं। एक तो हरिद्वार में नारायण शिला है गंगा जी के किनारे पे, क्योंकि वहीं पे अमृत गिरा था समुद्र मंथन के दौरान, ठीक है ना, हर की पैड़ी में गिरा था, लेकिन उसी नदी के किनारे है नारायण शिला है। वहां पे पितरों के निमित्त नारायण बलि किसी विद्वान ब्राह्मण से विधि विधान से करवाइएगा, आपके पितरों को सीधा मोक्ष मिलेगा और आपको जीवन में इसका बहुत ही बेहतरीन परिणाम मिलेगा।
दूसरी जगह है, तीसरी जगह है उत्तराखंड में ही है, जिसको इस भूमि का बैकुंठ कहते हैं, भू बैकुंठ, बद्रीनाथ में अलकनंदा जी के किनारे ब्रह्म कपाली है। वहां पे पितरों के निमित्त जो है तर्पण इत्यादि, पिंड इत्यादि किए जाते हैं। और वहां पे अगर आप जो है करें तो निश्चित रूप से आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। बाकी आपको जो उचित लगता है आप अपने हिसाब से करेंगे, ठीक है ना। एक चीज देखिएगा, सब कुछ होते हुए भी जीवन में एक चीज हमेशा रहेगी, इसका बार-बार विश्लेषण कराने की जरूरत नहीं है, ये नेचुरल है और रहेगी ही रहेगी। ये जो आपका शनि का पर्वत है, जिसको हम भाग्य स्थान और कर्म स्थान कहते हैं, इसमें जो फिंगर है ये इस प्रकार से निकल करके इसका जो टिप है ना, ये पूरी तरह से झुकाव ले रहा है, झुक रहा है, कर्व ले रहा है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। इसका स्पष्ट मतलब है आप अपने जीवन काल में बड़े स्तर की कामयाबी तो पाएंगे, लेकिन जीवन में बहुत ज़्यादा परिश्रम और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपे का काम भी आपको करना पड़ेगा, ठीक है ना। इन चीज़ों की और ये इशारा करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और एक बहुत बड़ी चीज देखिएगा आपकी हथेली में, ये आपकी रिंग फिंगर है, इसके नीचे का ये जो भाग होता है इसको हम सूर्य का पर्वत कहते हैं, इसकी बड़ी महत्ता है। अब यहाँ सूर्य पर्वत पे आप ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से और इस प्रकार से लकीरें जा रही हैं, देख रहे हैं आप, ठीक। और ये ध्यान से देखिएगा आप, एक रेखा इधर से, ये एक बहुत बड़ी मछली का चिन्ह बन रहा है। और यहाँ पे अगर ध्यान से देखते हैं हम, त्रिकोण बन रहा है, और यहाँ पे ध्यान से देखते हैं हम चतुष्कोण बन रहा है, ये भी चतुष्कोण बन रहा है। अब यहाँ पे आने वाले समय में अगर देखेंगे तो इस प्रकार से, अगर मैं ढंग से इसको करूं, ये उतने ढंग से हो नहीं पा रहा है जितना ये बना हुआ प्रतीत हो रहा है। ये बनेगा अभी, एक बहुत बड़ा साइन ये बन रहा है, ठीक है ना। और ये भविष्य के बारे में बहुत बड़ा राजयोग को बता रहा है। सबसे पहले देखिए, ये चतुष्कोण है, ये चतुष्कोण है, समकोण जिसको कहते हैं, चतुष्कोण है ये।
जब भी ये किसी की हथेली में सूर्य पर्वत पर उभरने बैठ जाए, ये मैं अब, अब जो है शास्त्रों के अनुसार नहीं कह रहा हूँ, अभी तक जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जो मेरा अनुभव रहा है और प्रैक्टिकल रूप में जो मैंने हथेलियों को देखा, देखा है, ऐसे लोग ज़्यादातर, ज़्यादातर 99.9% मामले में जो मैंने देखा है, 1% को छोड़ करके, ऐसे लोग अपने जीवन काल में अच्छे खासे व्यापारी होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं। इनके खून में ही बिजनेस होता है और वो भी एक नहीं मल्टीपल सिटी के व्यापारी होते हैं ये, ठीक है ना। तो ये यहाँ पे भविष्य में दिखा रहा है, या तो अच्छे खासे बिजनेसमैन बनेंगे, ठीक है ना, और या तो क्या होगा, व्यापार से संबंधित जीवन में कार्य करेंगे, जिसके कारण मान प्रतिष्ठा और धन की बहुत अच्छी प्राप्ति होगी। और सबसे बड़ा समय आएगा आपका, अगर आप ध्यान से देखें इस तरह से जो चीजें जा रही है आपकी हथेली में, ये 45 ईयर से 45वां जो वर्ष है आपके लिए बहुत कुछ लेके आ रहा है जीवन में। तो 45वें वर्ष के मिडिल से जब 45वां वर्ष आ जाएगा, उसमें प्रवेश आप कर लेंगे, उससे 3 से 4 महीने जब गुजर जाएंगे, उसके बाद का जो समय आपके लिए है वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आ रहा है। आप बहुत कुछ उस समय अपने जीवन काल के करेंगे, ये दिखाई दे रहा है। दूसरा देखो, 1, 2 और 3 यहाँ पे त्रिभुज बन रहे हैं। त्रिभुज का मतलब होता है त्रिगुणात्मक फल देने वाला। व्यक्ति की 3 मेजर इच्छाएं जीवन में बहुत जल्दी पूरी होने वाली हैं, जो उसके लिए बहुत जरूरी है, ये दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा, सूर्य पर्वत पर त्रिकोण होने का निशान व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता ही बनाता है। ऐसा व्यक्ति कला का पारखी और सिद्धहस्त होता है। सूर्य पर्वत पर इस निशान का होने का मतलब है कि व्यक्ति की धनी होने की सूचना है, ठीक है ना। संभव है, असंभव नहीं है। करोड़पतियों की सूची में व्यक्ति अपना स्थान बनाएगा। ये बहुत छोटी चीज है इनके लिए कि करोड़पति बनेंगे। चाहे पैतृक रूप से आप निर्धन हैं या आर्थिक संपन्न नहीं भी है, तो भी आगे चलकर खास करके 45 ईयर से आप अपनी प्रतिभा के बल पर अच्छा खासा धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि भी आप कमाएंगे ही कमाएंगे, ये निश्चित दिखाई दे रहा है।
अब यहाँ पे सामुद्रिक विज्ञान एक चीज कहता है, एक प्रमाण देता है, एक प्रमाण मिलता है सामुद्रिक विज्ञान में, और ये बताता है सूर्य चंद्र लता नेत्र अष्टकोण त्रिकोणम, ध्यान दीजिएगा, मंदिरम गज अश्वानाम चिने धनी सुखी भवित। जिस व्यक्ति की हथेली में सूर्य का हो, चंद्रमा का हो, लता का हो, आंख का हो, अष्टकोण का हो, या इस प्रकार से त्रिकोण का हो, त्रिभुज जिसको कहते हैं, या मंदिर का हो, हाथी हो या घोड़ा हो, इनमें से एक भी चिन्ह होता है तो ये बताता है कि व्यक्ति अपने जीवन काल में धनी होगा, आर्थिक रूप से संपन्न होगा और कहीं ना कहीं सुख का भोग करेगा, भले ही लेट करे। ये त्रिभुज का या मंदिर का किसी व्यक्ति की हथेली में अगर जो है चिन्ह है तो ये समझना चाहिए, चाहे इसके पूर्वज हो चाहे ये व्यक्ति स्वयं हो, अपने जीवन काल में कुछ ऐसे सामाजिक और धार्मिक कार्य करेगा, ऐसे गतिविधियां करेगा प्रैक्टिकल रूप से, चाहे वो कूप का निर्माण करे, बावड़ी का निर्माण करे, तालाब का निर्माण करे, देवालय का निर्माण करे जिसको मंदिर कहते हैं, ठीक है ना, या धर्मशालाओं का निर्माण करे या गौशाला का निर्माण करे, ठीक है ना, ये करेगा ही करेगा। या अगर उसके वंश में किसी ने किया है तो उस चीज को और भी आगे बढ़ाएगा, जिसके कारण ये लोग अपनी वंश परंपरा में सदैव याद रखे जाएंगे, ठीक है ना। पीढ़ी दर पीढ़ी इन लोगों को याद रखा जाएगा। मेरे दादा ने ये किया था तो मेरे पापा ने ये किया था, मेरे बाबा ने वो किया था, इस प्रकार की चीजें हैं, ठीक है ना। ये समाज में इस प्रकार से उठते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार की मछली बहुत कम हथेलियों में होती है, गिने चुने लोगों के हथेली। ये व्यक्ति के रिच होने की सूचना देता है कि बहुत ज्यादा धनाढ्य कुबेरपति ऐसा व्यक्ति होता है, क्योंकि इसमें स्पष्ट कहा गया है हमारे जो आ, सामुद्रिक विज्ञान है उसमें कहा गया है, यस्य हस्ते मत्स्य रेखा कर्म सिद्धिश्च जायते धनाढ्यस्तु सो विज्ञेयो बहुपुत्रो न संशयो, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा साइन ये बन रहा है, ये पद्म का साइन बनेगा लेकिन अभी नहीं बन रहा है, लेकिन उसी ओर ये जा रहा है। देखिएगा एक साथ सूर्य पर्वत पर इतने सारे दिव्य चिन्ह किसी व्यक्ति के नहीं बनते हैं।
इसका मतलब है पूर्व जन्म के बहुत पुण्य और बहुत अच्छे कर्म आपके इस जन्म में उदय होने वाले हैं। लेकिन जब पुण्य और अच्छे कर्म उदय होते हैं तो व्यक्ति के अंदर के जो राक्षस है ना, उसकी कामुकता, ठीक है ना, उसके अंदर का जो अहम भाव, अहम का मतलब लोलुपता, लोलुप्त का आप मतलब समझ गए होंगे कि दस पैसा आए तो दस रुपये कमाने की चेष्टा रखना कि दस रुपये भी आ जाए, बीस रुपये भी आ जाए, और सुंदरता पे ज़्यादा मोहित होना, तो वो तो होगा ही होगा, लेकिन उसकी तरफ और ज़्यादा मोहित होंगे और कहीं ना कहीं उसका भोग बहुत ज़्यादा व्यक्ति को मिलेगा। और एक समय ऐसा आता है कि ऐसा व्यक्ति परेशान भी हो जाता है। अब ये क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि इन दिव्य, ये दिव्य चिन्ह है, ये सूर्य है, ग्रहों का राजा है, लेकिन ये अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है ना, ये शुक्र का पर्वत है, ये दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी है। और जब ये स्थान कमजोर होने बैठ जाए, ऊर्जा कम देने बैठ जाए, और ये स्थान इस प्रकार से उभरने बैठ जाए फुटबॉल की तरह, तो विपरीत के प्रति भोग संबंधी भावनाओं को जन्म देता है ये, ठीक है ना। और यहाँ पे दोनों गुरु अनबैलेंस हैं। आपको सबसे पहले अपने दोनों गुरुओं को बैलेंस अवस्था में लाना है, नहीं तो जीवन में धन तो खूब रहेगा, लेकिन वंश परंपरा में जो चली आ रही एक शानदार पहचान है ना, वो कहीं ना कहीं कन्वर्ट हो जाएगी दूसरी पहचान में। भोग तो बहुत बड़ी बड़ी स्थिति की मिलेगी जो आप सोच भी नहीं सकते, और बिना मेहनत किए जो आपके प्रति दूसरा जो है उनका आकर्षण रहेगा, वो खुद खींचे आएंगे। ये आपका शुक्र यहाँ पे दे रहा है, जो मानसिक परेशानी बढ़ाएगा, बेमतलब का खर्चा कराएगा और कहीं ना कहीं चीज़ों को बेकार करेगा। फिलहाल हम आते हैं इस पे। इसके बारे में एक प्रमाण मिलता है, कहा गया है, जनने प्रबलो यस्य राजयोगो भविद्यदि करे वा चरणों वश्यम राज चिन्हम प्रजायते। जिस व्यक्ति के जन्म समय में, हर व्यक्ति अलग-अलग जन्म लेता है, लेकिन जिस व्यक्ति के जन्म समय में प्रबल राजयोग होता है, उसके हाथ या पांव में समय के साथ पद्म आदि राज चिन्ह अवश्य बनता है। और यहाँ पे ये एक शानदार पद्म का चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है और 45वें वर्ष से इसका आपके जीवन में प्रभाव भी पड़ेगा। क्या प्रभाव पड़ेगा भाई? देखिएगा, कोई भी चिन्ह जिस पर्वत पर बनता है उस पर्वत के अनुसार जो है व्यक्ति के जीवन में परिणाम देता है। अब यहाँ पे सूर्य पर्वत पे बन रहा है और अभी पूर्ण नहीं हुआ है, अधूरा फल कभी भी जो है फलित नहीं होता है। तो ये जब 45वें वर्ष में अपने पूर्ण अवस्था में आएगा, अपनी एनर्जी को लेके और सूर्य के एनर्जी के साथ मिल जाएगा, तो क्या होगा, आप अपने जॉब में बहुत ज़्यादा तरक्की कर लेंगे उस टाइम। जिस फील्ड में भी आप करियर बना रहे हैं, काम कर रहे हैं, उस फील्ड में आप टॉप लेवल तक पहुंच जाएंगे, ये निश्चित है। ठीक है ना, टॉप मोस्ट हो जाएंगे, ये बता रहा है। विदेश में निश्चित तौर पे यात्रा होगी, जिससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा और जीवन काल में शून्य से उठकर आखिरी पायदान को छुएंगे, ये निश्चित है। नेम फेम बहुत मिलेगा, बहुत सारे लोग आपको मान सम्मान की नज़रों से देखेंगे, ये भी स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छा पुण्य चिन्ह है और इसको बहुत जल्दी प्रबल करने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ। एक बहुत अच्छी साइन और देखेगा आपकी हथेली में, ये आपकी करियर और धन की रेखाएं जा रही हैं, समझ रहे हैं आप। यहां से देखेंगे तो एक रेखा यूं जा रही है, एक रेखा यूं जा रही है, एक रेखा यूं जा रही है, ठीक है ना। अब इसको ढंग से करो मैं, ये रेखा यहाँ से इस प्रकार से जा रही है और ये रेखा इस प्रकार से जा रही है, एक दूसरे को बल दे रहे हैं। यहाँ से मस्तिष्क रेखा आ रही है, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक चतुष्कोण बन रहा है, ठीक, वैसे त्रिभुज भी बन रहा है यहाँ पे, लेकिन चतुष्कोण ज़्यादा दिखाई दे रहा है, ज़्यादा प्रभाव डाल रहा है। यहाँ पे भी एक चतुष्कोण बन रहा है, ठीक। ये चंद्रमा से प्रभावित है तो कल्पना शक्ति बहुत ज़्यादा रहेगी, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी और हो सकता है विदेश से भी आपके जीवन में अच्छा धन आए, ये भी दिखाई दे रहा है। ये बता रहा है कि धैर्य बहुत अच्छा रहेगा, 45 ईयर से खर्चे से ज़्यादा कमाई रहेगी और अच्छा खासा पैसा आप स्टोर करके चलेंगे, ठीक। ये यहाँ से जाके और ये यहाँ से जाके भाग्य रेखा पे मिल रहे हैं और यहाँ पे एक त्रिकोण बन रहा है, ठीक है। इसके बारे में विस्तृत नहीं बताऊंगा, लेकिन इन रेखाओं का इस पे मिलना और त्रिकोण बनना ये स्पष्ट बताता है कि व्यक्ति को अपने घर का सुख मिलेगा ही मिलेगा। पैतृक संपत्ति भी कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को मिलती ही मिलती है। हाँ, शुरुआती दौर वैवाहिक जीवन का कभी-कभी ऐसे व्यक्तियों का तनावपूर्ण रहता है।
लेकिन ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जीवन में दो माध्यमों से धन कमाते हैं। अब इसमें एक और चीज भी जोड़ते हैं, देखिएगा शुरुआती दौर वैवाहिक जीवन का थोड़ा तनावपूर्ण और इसके संकेत दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा आपको जो है उपाय जरूर करना है। ये देवगुरु बृहस्पति शनि की तरफ दृष्टिगोचर कर रहा है, ठीक है ना। जब ये शनि की तरफ दृष्टिगोचर करता है तो परिवार को लेके कोई ना कोई चिंताएँ देता है, या जो दाम्पत्य जीवन का चरम सुख का भोग है, परिवार का चरम सुख का भोग है, या कुटुंब का जो चरम सुख का भोग है, उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी करने की कोशिश करता है, चरम सुख के भोग देने में परिस्थितियों को दिखाता है। उसके साथ यदि जो ये रेखाएँ जा रही हैं, यूरिन रेखा, उसको महीन रेखाएँ काट दे तो इसके गुणों को और बढ़ा लेता है। एक दूसरा पॉइंट यहाँ पे आता है कि व्यक्ति को अपने घर का सुख मिलेगा ही मिलेगा। और ये एक और चीजें भी दिखा रही है, ये मंगल का क्षेत्र है आपका और मंगल भूमि का मालिक है। अगर यहाँ पे इस प्रकार से दो रेखाएँ स्पष्ट हो, दो से तीन रेखाएँ, और देखिएगा यहाँ पे क्या बन रहा है, त्रिभुज बन रहे हैं, चतुष्कोण बन रहे हैं। अगर व्यक्ति के मंगल क्षेत्र में दो या तीन रेखाएँ ये इस प्रकार से हो तो ये कंफर्म करती हैं कि आपको अपने मकान का सुख मिलेगा ही मिलेगा। अब तक तो मिल चुका होगा। मकान ऐसे लोगों का जरूर बनता है, अगर प्रॉपर्टी हो, सरकारी सुख हो, बिल्डिंग हो, होटल हो, राजनीति हो, इन सभी चीजों के ये फायदे को दिखाता है। ऐसे लोगों का अपने घर का सुख मिलता ही मिलता है और जो लोग राजनीति में हैं उनको इनका फायदा जरूर मिलता है। ये एक प्रैक्टिकल है और दो जगह से दिखा रहा है। अब ये बताता है कि चाहे आप रियल एस्टेट का काम करो, चाहे आप भूमि भवन का काम करो, ध्यान से देखिएगा, चाहे आप नाव या बोट का काम करो, चाहे आप लकड़ी का काम करो, चाहे आपका कागज का उद्योग हो, इन चीजों में भी ऐसे लोग बहुत बड़े फायदे में जाते हैं और मल्टीपल सिटी के ऐसे लोग व्यापारी होते हैं। ये आपकी हथेली में एक बेहतरीन स्थिति यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है, बहुत ही बेहतरीन स्थिति है। अब मैं थोड़ा सा जो है कुछ और चीजों को देखता हूँ और फिर जो है इसके उपाय भी आपको दूँगा। आपको उपाय करने बहुत जरूरी हैं क्योंकि आने वाला समय आपका एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आ रहा है। ये बहुत बड़ी चीज जो शायद आपने खाली कल्पना की होगी, वो चीज आपके जीवन में प्रैक्टिकल रूप में आने वाली है। और मैं कहूँगा, मैं हथेली तो बहुत सारी देखता हूँ, लेकिन कुछ ही हथेली ऐसी आती हैं जो बहुत किस्मत वाले लोगों की होती है और ऐसे मेरे कई अनुभव हैं। कुछ की हथेली तो देखा मैंने, राजयोग बताई, लेकिन मुझे भी अनुभव नहीं था कि इतना कुबेरपति लोग हैं, इतना वैभव है इन लोगों के पास और समाज में एक अलग प्रकार की पहचान है, ठीक है ना। उसके हाथ के लक्षण, उस व्यक्ति के हाथ की रेखाएं एक परसेंट भी जो है किंतु परंतु नहीं कहती है। हाथ की रेखाएं हैं, आज नहीं तो कल उसका परिणाम मिलेगा ही मिलेगा, चाहे अच्छा हो या बुरा हो। अच्छी रेखाएं हैं जैसे इस हाथ में है तो परिणाम राजाओं के जैसे मिलेंगे, ऐश्वर्य के भोग के जैसे मिलेंगे। अगर गंदी है तो उसका परिणाम मिलेगा। लेकिन हस्तरेखा शास्त्र में एक चीज है, आपके जीवन में कितना भी बुरा हो रहा हो, अगर आपने हस्तरेखा में दी हुई क्रियाएं कर दी, अपने जीवन को पूरी तरह से इस प्रकृति के तत्वों से मिलान कर दिया, तो आप जीवन में वो चीज, वो ब्रह्मांडीय शक्ति पैदा हो सकती है आपके अंदर, आप जीवन में कुछ भी पा सकते हैं, चाहे आंतरिक खुशियां हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, चाहे जीवन की ऊर्जा हो, ये आप अपने जीवन काल में सरलता से पा सकते हैं। धन तो बहुत छोटी चीज है, बड़े-बड़े व्यापार तो बहुत छोटी चीज है, आपके अंदर ऐसी चीजें हैं और बड़ी सरलता से छोटी-छोटी क्रियाओं को करके आप अपने जीवन को और बहुत भव्य और बहुत दिव्य बना सकते हैं। और मैंने परखा है और मेरे पास जो फीडबैक आते हैं, जो लोग मुझसे व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हैं, जिनका नंबर मैंने शायद फीड कर रखा है, वो लोग मेरे स्टेटस देखते हैं, चकित हो जाते हैं। मैं कुछ नहीं करता, मैं तो केवल हाथ पढ़ के बताता हूँ और जो क्रियाएं देता हूँ ना, लोगों का जो फीडबैक आता है ना, बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। प्रैक्टिकल रूप में जब देखता हूँ कि हाथ की रेखाएं जो है एकदम प्रैक्टिकली जो है जीवन में उतर रही है, उनका प्रभाव दिखाई दे रहा है। जो उपाय दिए हैं व्यक्ति जो है हमेशा कहता है यार बहुत सारे देखे, लेकिन इतनी छोटी सी चीज से इतनी बड़ी चीज हो गई। सामने कहते हैं, लोग बुलाते हैं कि गुरुजी आओ, हम पांच सात लोग हैं और आपका खर्चा हम उठा रहे हैं आने जाने का, और इतना जो है आपकी दक्षिणा दे रहे हैं, रहने का है, आप आओ, आपसे मिलना है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि आप लोग स्वयं जो है उन क्रियाओं को मन से करते हैं, विधि से करते हैं, अनुशासन में रह के करते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है। किसकी तरफ झुकी हुई है? इसकी तरफ झुकी हुई है। तो धार्मिक भावनाएं रहेंगी ही रहेंगी, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी ही रहेगी। कैसी भी परिस्थिति जीवन में आ जाए, अपने ईश्वर से, अपने आराध्य से विश्वास नहीं डगमगाएगा। इसके बारे में तो मैं बता चुका हूं। यहाँ पे अगर हम दूसरी चीज देखते हैं तो ये उंगली भी पूरी तरह से झुकी हुई है। यहाँ पे किस तरफ झुकी हुई है? मिडिल फिंगर की तरफ झुकी हुई है। तो जीवन में सूर्य के नैसर्गिक गुण भी हमेशा रहेंगे। क्या गुण रहेंगे? यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी, अपने कार्यों में विस्तार पाने की, अपने कार्यों में फैलाव पाने की चाह रहेगी। ठीक। और दूसरी चीज अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये इससे बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। तो जीवन में रिस्क लेने की ताकत रहेगी, जीवन में जोखिम उठाने की ताकत रहेगी। और इस रिस्क लेने में, इस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी, जिसको हम हिम्मती स्वभाव भी कहते हैं। ये बहुत अच्छी चीज है। यहाँ पे देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा है, लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी को दिखाई दे रहा है। तो नेचुरल तरीके से इस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ तक नाखून बढ़ाएं, जबरदस्त रहेगा। अंगूठा शानदार है, लंबा है। ये हस्तरेखा शास्त्र के मुताबिक देखो तो बहुत ही अच्छा है। बहुत कम लोगों का लंबा अंगूठा होता है। ऐसे लोग एजुकेशन और लव के मामले में बहुत अच्छे इंसान होते हैं। किसी का अंगूठा देख के ही आप बता सकते हैं। ऐसे लोग जीवन में आत्मविश्वास से भरे होते हैं और जीवन में खूब तरक्की करते हैं, और यही चीज यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, थोड़ा सा जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचे, उतावलेपन में बड़े निर्णय लेने से बचे और भावनाओं के वशीभूत होकर गलत निर्णय लेने से बचे। ये चीज आपको जीवन में संघर्ष पैदा कर सकती है, धन हानि करा सकती है और कहीं ना कहीं जो आपका करियर है, जो आपका धन है, उसमें अस्थिरता पैदा कर सकती है। तो इस चीज से आपको बच के चलना है। ठीक, आपकी अगर हृदय रेखा देखें तो यहाँ से निकल कर जा रही है और यहाँ पे इस उंगली और इस उंगली के बीच में है। यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति और शनि का प्रभाव पड़ रहा है। थोड़ा भावुक रहेंगे, लेकिन महत्वाकांक्षाएं बहुत अच्छी रहेंगी। सोच आगे बढ़ने की रहेगी, इच्छा भी कहीं ना कहीं एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए इन किन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो एक मछली का भी चिन्ह दिख रहा है, ये बहुत अच्छा है। रहस्यमय विद्याओं के भी ऐसे लोग जानकार होते हैं, दार्शनिक होते हैं और ईश्वर के साक्षात कृपा ऐसे लोगों के अंदर होती है। लेकिन कभी भी ऐसे लोगों को शत्रु परास्त नहीं कर पाता है, चाहे कितना भी प्रपंच रच जाए। ये बहुत अच्छी चीज है। और यहाँ पे है भगवान की साक्षात कृपा और बड़ी प्रतिष्ठा का सम्मान। यहाँ पे देखेंगे तो मस्तिष्क रेखा इस तरह से चंद्रमा पे आ रहा है। बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहने वाला है, क्रिएटिविटी बहुत ही अच्छी रहेगी, ये भी दिखाई दे रहा। और लंबी और हवाई यात्राओं का जीवन में खूब मौका मिलेगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा, खुशनुमा माहौल बना रहेगा। आजकल की स्थिति देखें, चंद्रमा का प्रभाव ज्यादा है, प्रायो बहुत ज्यादा सोचते हैं, ज्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं। कभी-कभी मन भी एकाग्रचित कम हो पाता है, लेकिन बड़ी अच्छी सफलता हासिल करेंगे, ये इसका द्योतक है। यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरह से इसके पीछे जा रहा है। थोड़ा सा अपने जन्म स्थान से दूर ही ज़्यादा उन्नति है, जन्म स्थान में रहकर उतनी उन्नति नहीं दिखाई दे रही है। ज़्यादातर विदेश के भी बड़े भारी योग बन रहे हैं और ये लाभदायक भी यहाँ पे दिख रहे हैं। जीवन में स्वच्छंद तो उड़ना चाहेंगे, लेकिन थोड़ा सा जो है प्रेशर आपके जीवन में हमेशा रहेगा। आपके ऊपर थोड़ा पारिवारिक जिम्मेवारियां ज़्यादा रहने वाली हैं। आप उड़ना तो चाहेंगे, लेकिन कुछ एक जिम्मेवारियां या कुछ एक कारण ऐसे आएंगे जीवन में, एक स्वच्छंद तरीके से उस प्रकार से नहीं उड़ पाएंगे। खुद के बलबूते पे ज़्यादा सफलता आपको हासिल रहेगी। हाँ, जीवन का जो प्रारंभिक दौर है थोड़ा सा जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा संघर्ष से युक्त। शुक्र का पर्वत देखिएगा, मैंने पहले ही बोला है, इसके बारे में बता चुका हूँ और क्रियाएं भी दूंगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल दोनों बढ़िया हैं, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। यहाँ पे बृहस्पति के बारे में मैंने बता दिया है। यहाँ पे जो है शनि बहुत अच्छी स्थिति में है, सूर्य बड़ी अच्छी स्थिति में है, बुध भी बड़ी अच्छी स्थिति में है, चंद्रमा भी बेहतरीन स्थिति में आ रहा है और ये स्पष्ट बता रहा है मानसिक रूप से आगे चलकर बहुत ज़्यादा मजबूती आ रही है, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में जो ये नेगेटिव ऊर्जा है, जो पितृदोष है, उसके कारण थोड़ी बहुत समस्याएं अगर रहीं भी, फिर भी चंद्रमा के कारण आगे चलकर मन मजबूत रहेगा। चंद्रमा जितना अच्छा होता जाएगा आपका पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम आगे जाके बढ़िया हो रहा है, क्रिएटिविटी आपके अंदर ज़्यादा आ रही है, माँ का सुख मिलने वाला है अगर माँ होंगी तो, और कहीं ना कहीं आगे चलकर तन से भी सुंदर रहेंगे, मन से भी सुंदर रहेंगे और महिलाओं का खूबसूरत सहयोग भी जीवन में मिलेगा। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।